अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अफीना परवीन। आज हम बनाएंगे आलमंड chocolate truffles. आप इसे बाज़ार से लाने वाले chocolate truffles से भी ये घर में ही आसानी से और बहुत टेस्टी से आप इसे बना सकते हैं। बच्चों और बड़ों की सभी की फेवरेट बनने वाली है। चलिए रेसिपी देखिए कैसी बनती है। पहले हम एक मिक्सर जार में वन कप शुगर डालेंगे, इसे ग्राइंड करेंगे। इसका पाउडर शुगर बनाना है और हमने पाउडर शुगर बना लिया है। वन कप मिल्क पाउडर डालेंगे और इसके अलावा Cocoa Powder डालेंगे हाफ कप। इसे अच्छे से ग्राइंड करेंगे। इसे ग्राइंड करने के बाद चम्मच से या विस्क लेकर इसे अच्छे से मिक्स कीजिए ताकि एक भी लम्स ना रहे। चलिए सेकंड स्टेप देखें। अब हम chocolate बनाएंगे। एक बर्तन में पानी डालकर गैस को ऑन किया है। डबल बॉयल करना है ना, इसीलिए तो हमने एक बाउल में बटर डाला है हाफ कप। इसे मेल्ट करेंगे चलाते हुए। आप हमारे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल बटन को प्रेस कीजिए। चलिए हमारा बटर मेल्ट हुआ है। अब हम इसमें कोकोआ मिक्सचर डाल देंगे। डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। जब तक इसे हमें चलाना है, हमारा chocolate का मिश्रण गाढ़ा होने तक, मतलब ये थिक होने तक इसे चलाते हुए बॉईल करेंगे। आप देख सकते हैं ये बॉयल होने लगा है, मतलब ये गाढ़ा होने लगा है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। गैस को बंद कर देने के बाद four five drops vanilla essence डालना है। वनीला एसेंस डालने के बाद रूम टेम्परेचर में ही इसे ठंडा करना है। चलिए तीसरा स्टेप देखें। हमने मिक्सर जार लिया है। मिक्सर जार में बिस्किट डाल दिया है। हमने गुड डे बिस्किट लिया है, आप चाहे कोई भी बिस्किट ले सकते हैं। बिस्किट डालने के बाद हमने इसे ग्राइंड किया है, उसे एक, एक बर्तन में निकाल दिया है। फिर से हमने ओरियो बिस्किट डाला है, इसे भी ग्राइंड करना है। हमने क्रीम के साथ डाला है, इसका भी पाउडर बनाएंगे। देखिए हमने थोड़े से ओरियो बिस्किट से क्रीम निकाल के साइड में रख दिया है। ये पाँच छः बिस्किट के क्रीम्स हैं। चलिए स्टफिंग बनाएंगे। स्टफिंग के लिए हमने मिक्सर जार में आलमंड डाला है। ये दस या ग्यारह आलमंड्स लिया है हमने। इसका पाउडर बना के हमने इस तरह से एक कप में डाल दिया है। इसके अलावा ओरियो के क्रीम डाला है। डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स किया है इस तरह से, आप देख सकते हैं। और उसके अलावा शुगर पाउडर डालेंगे।
हमने दो टेबलस्पून शुगर पाउडर डाला है। इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए इस तरह से इसे हमने अच्छे से मिक्स किया है और उसके बाद हमने दूध में फूड कलर डालकर फिर से और एक बार इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे मिक्स करने के बाद पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि ये घट होने के लिए इसे बॉल बनाने में हमें आसान होगी। चलिए हमारा chocolate भी ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें गुड्डे बिस्किट पाउडर डाल देंगे। डालने के बाद इसे भी इसे मिक्स करते जाएंगे, एक भी लम्स ना रहे। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद 10 मिनट के लिए फ्रिज में रखेंगे। फ्रिज में रखने से truffles बनाने में आसानी होगी। हमने 10 मिनट के बाद फ्रिज से निकाला है। आप देख सकते हैं ये अच्छे से सेट हो चुका है, मतलब ये घट हुआ है। हमारा बादाम स्टफिंग भी अच्छे से घट हुआ है। पाँच मिनट बाद निकालने के बाद इस तरह से हमने बॉल्स बनाया है। अब हम ओरियो बिस्किट पाउडर में कलर्स बॉल्स डाल देंगे। हमने हाथ में chocolate मिश्रण लेकर इस तरह से रख दिया है और उसके बाद बादाम का स्टफिंग रखेंगे और इस तरह से इसे क्लोज करते जाएंगे। इसे एक chocolate का बॉल का शेप देंगे इस तरह से। chocolate बॉल्स बनाने के बाद और ये बिस्किट पाउडर में इसे कोट करेंगे इस तरह से। चलिए बचे हुए मिश्रण से इस तरह से हाथों से दबाकर बीच में बादाम का स्टफिंग रखने के बाद और ये पाउडर में इस तरह से कोट करते जाएंगे। हमने इस तरह से सारे chocolate almond truffles बना लिया है, आप देख सकते हैं। ये दिखने में बहुत सुंदर लगते हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। आप इसे घर में ही आसानी से बना सकते हैं, गुड्डे बिस्किट्स या कोई बिस्किट लेकर, और ये बिस्किट के साथ almond chocolate truffles बना सकते हैं।
चलिए पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रखेंगे। हमने पाँच मिनट फ्रिज में रखने के बाद बाहर निकाला है। आप देख सकते हैं ये बाहर से भी सुंदर है, अंदर से भी एकदम सॉफ्ट बने हैं हमारे almond chocolate truffles. आप इसे बाहर भी रख सकते हैं, इसे आप फ्रिज में रख कर स्टोर भी कर सकते हैं। गुड्डे बिस्किट और ओरियो के साथ हमने almond chocolate truffles बनाया है। ये सभी की भी, छोटे और बड़ों की सभी के फेवरेट बनने वाले हैं। चलिए हम इसका टेस्ट बताएंगे आपको। माशाअल्लाह हमारे almond chocolate truffles ये बहुत टेस्टी बने हैं। ये मुंह में रखते ही मेल्ट होने लगते हैं। प्लीज़ आप भी इस रेसिपी को ट्राई कीजिए। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिए और साथ में बेल बटन प्रेस कीजिए ताकि आने वाले हमारे लेटेस्ट रेसिपी आपको सबसे पहले पहुंचे। चलिए इंशाल्लाह हम अगली वीडियो में ज़रूर मिलेंगे। जब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।